हाय गाइज, कैसे हो आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि किस तरीके से हम shopping bag का रीयूज कर सकते हैं। तो तीन आइडियाज़ मैं इस वीडियो के अंदर आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो देखिए, इस तरीके से हम एक shopping bag लेंगे और लंबाई चौड़ाई के हिसाब से देखिए मैं यहाँ पर कट कर रही हूँ। बाद में मैं आपको मेजर करके बता दूँगी कि कितनी लंबाई चौड़ाई हमको चाहिएगी यहाँ पर। तो देखिए, इस तरीके से हमें जो है चारों तरफ से इसकी कटिंग करनी है। तो इधर से देखिए पंद्रह इंच है, तो हमको इधर से भी पंद्रह इंच लेनी है। तो हमको पंद्रह बाई पंद्रह इंच के ये दो पीस लेने हैं shopping bag के कटिंग करके। ये देखिए कुछ इस तरीके से, ये देखिए इधर से पंद्रह इंच है और इधर से भी पंद्रह इंच है। अब देखिए हमको क्या करना है, एक पीस को साइड में रख देंगे यहाँ से निकाल के। इधर से बंद है, इधर से कट नहीं किया मैंने, तो इधर से कट कर देते हैं इसको। अब एक पीस को साइड में रखेंगे और एक पीस को यहाँ से देखिए फोर फोल्ड कर लेंगे, अच्छे से सेट कर लेंगे बिल्कुल। और फिर देखिए यहाँ तीन इंच पे मार्किंग करेंगे और तीन इंच पे हम इधर की तरफ मार्किंग करेंगे। तीन बाई तीन इंच पे मार्किंग करेंगे और जहाँ पे मार्किंग की है वहाँ से हम इसकी कटिंग कर देंगे। तो देखिए इस तरीके से यहाँ से मैंने इसको कट कर दिया। अब बीच वाले पीस को साइड में रख देंगे और अब यहाँ पर एक कपड़ा रखेंगे और उसके ऊपर इस देखिए इस कैरी बैग को हमें यहाँ से इस तरीके से उल्टा रखना है। आधा इंच सिलाई में दबाते हुए हमें यहाँ पर सिलाई लगानी है। बिल्कुल अच्छे से सेट करते हुए सिलाई लगाएंगे, ज़्यादा खींचना नहीं है, इसको shopping bag को खींचना नहीं है बिल्कुल भी। अब देखिए हमें क्या करना है, बीच वाला कपड़ा कट करना है और किनौर के ऊपर छोटे छोटे कट लगा देंगे। अब इसको अंदर की तरफ देखिए इस तरीके से पलट देंगे और अच्छे से नाखून से इसको प्रेस कर लेंगे यहाँ पर। अब देखिए हमें यहाँ पर प्रेस स्टिच करनी है, मतलब इसके ऊपर हमें दो पॉइंट की दूरी से ये सिलाई लगानी है। अब हमें ये सिलाई जो है बिल्कुल पास पास में लगानी है किनौर के, ताकि जो है कपड़ा अटैच हो जाए। और उसके बाद देखिए हमें यहाँ पर लेस लगानी है। कोई भी आप लेस ले लेना, जो साड़ी की पड़ी है पुरानी वो लेस आप ले सकते हो यहाँ पर। और फिर देखिए यहाँ से लेस कट कर दिया, फिर लेस को फोल्ड करके फिर देखिए हमें यहाँ पर रखना है इस तरीके से।
और फिर यहाँ तक सी लेंगे और फिर यहाँ से देखिए इस तरीके से मैंने कट कर दिया है और लेस को इसके नीचे दबा दिया है मैंने इधर की तरफ से। आप कैसे भी लगा देना, चौकोर में लेस लगानी है आपको यहाँ पर ये वाली। और फिर देखिए इस तरीके से घुमाते जाएंगे और यहाँ से देखिए इस तरीके से सिलाई लगाएंगे किनोर किनोर की। पहले अंदर की तरफ सिलाई लगाएंगे किनोर की और यहाँ से एक्स्ट्रा कुछ इस तरीके से कट कर देंगे। और फिर देखिए लेस को फोल्ड करके यहाँ पर फिर से रखेंगे।
आपको फिर मार्केट जाओ।
अब देखिए हमें लास्ट किनोर पे सिलाई लगानी है ताकि लेस अच्छे से अटैच हो जाए। अगर आपके पास इससे पतली लेस है तो वो भी आप इसमें यूज कर सकते हो। मेरे पास एक इंच चौड़ी थी और ये कपड़े की ही है लेस। और फिर देखिए एक लेस हमें यहाँ पर लगानी है और हाफ इंच अंदर की तरफ लेकर फिर हमको ये लेस लगानी है, क्योंकि साइड में हमको आधा इंच जो है सिलाई के लिए चाहिए। ये देखिए आप देख सकते हो आधा इंच मैंने साइड में छोड़ा है कपड़ा। और फिर देखिए इधर की तरफ से हमें इस तरीके से रखनी है लेस और दूसरी तरफ भी देखिए कुछ इस तरीके से हमने अटैच कर दी है। अब तीसरी तरफ भी सेम तरीके से अटैच कर देंगे और अब चौथी साइड भी जो है हम अटैच कर देंगे। अब देखिए कोई भी ट्रांसपेरेंट आपको जो है प्लास्टिक लेनी है, ये देखिए इस तरीके से जिसमें कपड़े आते हैं मार्केट से वो वाली है ये। और देखिए नीचे की तरफ इस तरीके से रखेंगे इसको और पिन अप कर देंगे अंदर की तरफ से। और ये नीचे से आधा आधा इंच एक्स्ट्रा है, जो अंदर वाला गैप है उससे आधा आधा इंच एक्स्ट्रा है। जो हमने shopping bag कट करके ली थी उसके नाप से आप कट कर सकते हो, कर सकते हो। चारों तरफ से एक एक इंच एक्स्ट्रा लेना आपको कट करते टाइम। और फिर देखिए सीधी साइड करके इसके ऊपर हमें किनोर की सिलाई लगानी है। चारों तरफ से सिलाई लगा के अच्छे से इसको अटैच कर देंगे और अंदर से एक्स्ट्रा है अगर तो उसको कट कर देंगे, फिनिशिंग कर देंगे इसकी अच्छे से, धागे वागे सब हटा के। अब देखिए दूसरा पार्ट है उसके ऊपर कपड़ा रखेंगे प्लेन और चारों तरफ से देखिए किनोर की सिलाई लगा के कपड़ा इसके साथ में अटैच कर लेंगे। तो चारों तरफ देखिए मैंने सिलाई लगा दी है इसके ऊपर। अब हमको एक चैन लेनी है और चैन को देखिए इस तरीके से इसके ऊपर उल्टी रखेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। अब पलट कर अंदर की तरफ सिलाई लगाएंगे इसके ऊपर और यहाँ पर भी किनोर की सिलाई लगाते जाएंगे। देखिए सिलाई मार्जिन को दबाते हुए एक्स्ट्रा चैन है उसको कट कर देंगे। अब दूसरे पीस के ऊपर भी देखिए चैन को रखेंगे यहाँ पर उल्टे इस तरीके से, दूसरा पीस है चैन का ये, और यहाँ पर अटैच कर देंगे। अब यहाँ पर टॉप स्टिच करेंगे इसको।
अब देखिए हमें क्या करना है, इसके अंदर रनर डालना है यहाँ पर और इसको इस तरीके से पलट देंगे और अंदर की तरफ देखिए इसकी सिलाई लगाएंगे। आधा इंच सिलाई मार्जिन में छोड़ना है हमको। तो देखिए जो छोटा मोटा कपड़ा बचा हुआ है या फिर कोई भी आप पुरानी कुर्ती, साड़ी कुछ भी ले सकते हो ऊपर के कपड़े के लिए तो। और अंदर की तरफ देखिए वेस्ट पड़ी shopping bag थी, इसका यूज किया है। और अब इसको सीधा कर लेंगे तो देखिए बहुत ही प्यारा सा हमारा साड़ी का कवर बनकर तैयार हो जाता है। अब देखिए आप इसके अंदर कोई भी साड़ी डालते हो तो आपको नज़र आएगी कि आपने इसके अंदर कौन सी साड़ी डाल सक डाल रखी है। तो देखिए मैंने यहाँ पर साड़ी डाल दी है, तो पता है यहाँ पर देखिए ब्लाउज डाल दिया ऊपर, तो बॉर्डर से पता रहेगा ये देखिए कौन सी साड़ी हमने डाल दी और कितना प्यारा साड़ी का कवर बनकर तैयार हो जाता है। मार्केट में महंगे महंगा मिलने वाला कवर आप जीरो कॉस्ट में घर पर बनाकर इस तरीके से तैयार कर सकते हो। तो नेक्स्ट आइडिया के लिए फिर से हमको shopping bag की ज़रूरत है। इस shopping bag को देखिए हमें इसके हैंडल है यहाँ से, तो इनको कट करके एक बार हटा देते हैं साइड में और फिर जो है इसको भी चारों तरफ से कटिंग कर लेना है। चारों तरफ से कटिंग करने से ये ओपन हो जाएगी और दो पार्ट आ जाएंगे हमारे पास। और ऊपर से जो इसका हार्ड वाला पार्ट है ये हमको कट करना पड़ेगा क्योंकि ज़्यादा मोटा है ये वाला पार्ट। तो अब मैं बताती हूँ कि इसकी लंबाई चौड़ाई कितनी है। तो इधर से है ये पंद्रह इंच और इधर से है चौदह इंच। अब देखिए एक पार्ट लेना है एक बार, इसके ऊपर कपड़ा रख दिया है इस तरीके से। अब कपड़ा इसके साथ में अटैच कर देंगे। सिलाई मार्जिन में दबा रही हूँ मैं आधा इंच और सेम कलर का धागा ले रखा है तो सिलाई मार्जिन में आधा या एक इंच जितना भी लो आप, कोई उससे फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। दोनों पीस इसी तरीके से हमको रेडी कर लेने हैं। अब देखिए एक मैंने 10 बाई 10 इंच का एक पीस लिया है। अब इसको हमें यहाँ से सेंटर से कट करना है। दो दो पीस हो गए हमारे पास। अब देखिए मेन पार्ट लेंगे और इसके ऊपर किनौर के ऊपर इस पीस को इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पर मार्किंग कर देंगे। अब इसको साइड में रखेंगे और यहाँ पर देखिए एक चैन लेंगे। चैन को इसके ऊपर मैंने उल्टा रख दिया है और यहाँ पर सील कर अटैच कर देंगे। फिर देखिए इसके ऊपर इस कपड़े को इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा के देखिए इसको अटैच कर देंगे। यहाँ पर फिर से सिलाई लगा देंगे। अब दूसरा पीस सेम तरीके से देखिए हमें रेडी करना है। तो देखिए दूसरा पीस इस तरीके से करेंगे, हमें मार्किंग कर लेंगे।
और जो मार्किंग की है उसके ऊपर देखिए चैन रखेंगे। और उसके जो मैंने बताया कि चैन उल्टी रखनी, चैन इसके ऊपर उल्टी नहीं, सीधी साइड से अटैच करनी है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। बाद में जो है इसका हमें यूज करना है तो इसमें फ़र्क पड़ता है सीधी लगाई है कि उल्टी, तो सीधी साइड ऊपर करके फिर चैन लगानी है, इस चीज़ का ध्यान रखना। और फिर देखिए यहाँ पर किनौर के ऊपर इस तरीके से सिलाई लगा के मैंने इसको अटैच कर लिया है। थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा है कपड़ा तो उसको कट करके फिनिशिंग कर देंगे। अब देखिए इसके अंदर हमें रनर डालना है। रनर डालने से पहले एक बार तनी लगा लेते हैं, पंद्रह इंच की लंबी है तनी। और देखिए इनको दोनों को आपस में इस तरीके से मिलाएंगे और सेंटर निकालेंगे। सेंटर निकालने के बाद ढाई ढाई इंच की दूरी से मार्किंग करेंगे सेंटर से। जो सेंटर आया है इसका तो ढाई इंच इधर की तरफ मार्किंग करेंगे, ढाई इंच इधर की तरफ मार्किंग करेंगे। यहाँ पर तनी को रखेंगे और अटैच कर देंगे। दूसरा पार्ट इधर की तरफ अटैच कर देंगे। और देखिए अब यहाँ पर हमको जो है डेढ़ इंच चौड़ा कपड़ा रखना है और कुछ इस तरीके से सील कर अटैच कर देना है। अब इसको अंदर की साइड फोल्ड करेंगे, एक सिलाई किनौर की तरफ लगाएंगे, अंदर की तरफ पलट देंगे और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। दोनों पीस रेडी हो गए। इनको इन तरीके इस तरीके से देखिए अंदर फोल्ड करेंगे। और अब देखिए हमें इसके अंदर रनर डालना है, तो देखिए इसको इस तरीके से पलट लेंगे अंदर की तरफ, ये देखिए इस तरीके से। अब रनर हमको इस तरीके से डालना है यहाँ पर। और अब देखिए एक लूप लगाएंगे, जिधर चैन आ गई है वहां पर रखेंगे इसको इस तरीके से और इस तरीके से पलट लेंगे। अब देखिए आधा इंच सिलाई में दबाते हुए जो है हमको सिलाई लगा देनी है यहाँ पर। तो तीन तरफ से हमें सील लेना है इसको। अब इसको सीधा कर लेंगे। जैसे ही हम इसको सीधा करेंगे तो एक किनौर तो इसका बंद है, ये देखिए कुछ इस तरीके से, क्योंकि यहाँ पर चैन लगी हुई है तो चैन ओपन कर लेंगे और इस किनौर को अच्छे से बाहर निकाल लेंगे। तो बहुत प्यारी डिजाइन बन जाती है किनौर के ऊपर, ये देखिए। अब आप इसको इस तरीके से यूज कर सकते हो। कैरी बैग बनकर तैयार हो गया। लेकिन जब आपको आपको जो है इसकी ज़रूरत ना हो तो इस तरीके से इसके अंदर डालेंगे और फिर चैन को बंद करेंगे। और इस पाउच को आप चाहो तो हाथ में उंगली में डाल के ऐसे लटका सकते हो, पर्स की तरह, पाउच की तरह, या फिर आप अपने हैंडबैग में डाल सकते हो इसको। तो देखिए छोटी सी फोल्डिंग हो जाती है इस तरीके से, आप देख सकते हो। तो ये वाला आइडिया आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। ये देखिए इस तरीके से फोल्ड हो जाता है पूरा ये। जब आपको आवश्यकता हो तो अपने पर्स में से निकाल सकते हो या फिर इस तरीके से उंगली में इसको डाल के भी आप जो है इसको रख सकते हो। देखिए फिर तीसरे आइडिया के लिए फिर से हमने कैरी बैग लिया है और फिर से उसको चारों तरफ से हमने कटिंग कर दिया है। अब एक हमने पीस लिया है कपड़े का और इसके ऊपर रख दिया है। एक्स्ट्रा जितने भी कैरी बैग है उसको कट करके निकाल देंगे और इसके ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे।
तो ये जो मैंने पीस लिया है ये दस बाई बारह इंच का है, दस इंच चौड़ाई है, बारह इंच इसकी लंबाई है। और फिर देखिए हमें क्या करना है, इसको यहाँ पर दो इंच पे मार्किंग करना है और कटिंग कर देना है। यहाँ पर हमको चैन रखनी है इसके ऊपर, तो चैन अटैच करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर चैन इसके ऊपर मैंने उल्टी रख दी है। अब इसको अंदर की तरफ इस तरीके से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। अब दूसरे पीस के ऊपर भी रखेंगे देखिए इस तरीके से चैन को, और यहाँ पर हम सिलाई लगा देंगे। अंदर की तरफ देखिए इस तरीके से फोल्ड करते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। अब इसके अंदर हम रनर डालेंगे। अब इसको पलट लेंगे और सेंटर निकालेंगे। अब देखिए जो दूसरा पार्ट था उसको इस तरीके से डबल फोल्ड करेंगे, एक तरफ से सिलाई लगा देंगे। अब यहाँ पर इस तरीके से फोल्ड करेंगे और तो ये फोल्डिंग जो है ये तीन इंच की है। और अब देखिए यहाँ पर रखेंगे जो सेंटर है यहाँ पर रखेंगे इसको इस तरीके से और इसको ऐसे पलट लेंगे और साइड में सिलाई लगा देंगे। एक्स्ट्रा पीस है उसको कट कर देंगे। अब दूसरी साइड सिलाई लगाएंगे, एक्स्ट्रा पीस है उसको कट कर देंगे। अब इसके ऊपर चैन अटैच करेंगे एक और, और यहाँ पर सिलाई लगा के इसको टॉप स्टिच करेंगे अंदर की साइड सिलाई मार्जिन को दबाते हुए। इसके ऊपर चैन दूसरी साइड अटैच करेंगे तो इस तरीके से सिलाई लगाएंगे। अब चैन को ओपन करेंगे और टॉप स्टिच करेंगे। पलट कर अब इसको सीधी साइड करेंगे, इसके अंदर रनर डालेंगे, पलट कर उल्टा करेंगे इसको और साइड में इसके दोनों तरफ सिलाई लगा देंगे। तो एक लूप डालेंगे जिधर हमारी चैन आ गई है उधर की तरफ, और इस तरीके से यहाँ पर हम सिलाई लगा देंगे। दूसरी तरफ भी सेम तरीके से सिलाई लगा देंगे। तो ये हमारी जो है दो तीन पॉकेट वाली जो है पाउच बनकर तैयार हो जाती है फटाफट से। अब इसको मैंने सीधा किया तो बाहर वाली जो इसकी पॉकेट है उसके अंदर तो हम इसके अंदर मोबाइल डालेंगे और अंदर की तरफ देखिए एक के अंदर डॉक्यूमेंट्स डाल सकते हैं, एक के अंदर अपने पैसे डाल सकते हैं। इस तरीके से देखिए फटाफट से रेडी हो जाती है ये पाउच बनकर और बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। इसको आप अपने हैंडबैग के अंदर डाल सकते हो इस तरीके से। तो कमेंट करके ज़रूर बताना गाइज आज के तीनों आइडियाज़ आपको कैसे लगे हैं। मैं उम्मीद करती हूँ सभी आइडियाज़ आपको ज़रूर पसंद आए होंगे। पसंद आए हो तो लाइक कमेंट एंड शेयर ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।